Our next question is, the data gives the distribution of total monthly household expenditure of 200 families of a village, find the model monthly expenditure of family, also find the mean monthly expenditure, इसमें वो क्या रहे के देखिए हमको expenditure दे रखा है हमारा, और ये हमको क्या दे रखी है, number of families दे रखी है, ठीक है, तो सबसे इसमें हमें क्या करना है, find the model monthly, also find the mean, यानि इस question में हमें mean भी find out करना है, और mode भी find out करना है, देखिए, अगर हमें mean find out करना है, तो ये हमारी क्या हो जाएगी, f i, क्या हो जाएगा, f i, और हमने क्या निकालना है, x i, क्या निकालना है, x i, ठीक है, यानि class marks, क्या बोलते हम इसको class marks, ठीक है, x i हमें find out करना है, x i क 1500 का बीच क्या होगा 11,000 ठीक है 1500 और 2000 का कितना होगा 17,000 ठीक है इस तरिके से हम सब की mid values लिख लेंगे यह हमने सब की mid values को लिख लिया अगला step क्या होता है हमारा fi and xi नहीं इनको हमने आपस में क्या करना है multiply करना है ठीक है तो अब हम multiply करते है multiply कैसे करेंगे देखिए 1250 को 24 कीजिए कितना आगया 30,000 ठीक है अब 1750 को 40 कीजिए कितना आगया 70,000 अब 2250 को 33 कीजिए ये मैं आपको बरीकी से calculation इसलिए करके दिखा रहा हूँ बच्चे सोचते सर हम इतनी बड़ी calculation कैसे करेंगे बच्चे ऐसे ही करोगे और इसका कोई होर method ही नहीं है ठीक है अगर आप इसको दूसरे method से mean निकालना चाहो निकाल सकते हो मैं किसी को मना नहीं करूँगा but as a teacher मैं मना नहीं करूँगा but personally मैं कहूँगा कि आप ये method ना follow करें ये ये method follow करें ये मैं आपको बिल्कुल हर एक बच्चे को clear की समझाने के लिए इतनी अराम राम से calculation कर रहा हूँ ताकि आप सबको समझ आ जाए ठीक है बट आपको थोड़ा सा अपना जो hand है वो fast रखना है ताकि आप paper में सारा का सारा वो जल्दी से कर सके ठीक है इस तरिके से हमने क्या किया सारी values को आपस में multiply कर लिया ठीक है इसके बाद हम क्या करेंगे इन सभी values को simply add कर लेंगे पांच और पांच तस चीरो एक तीन आठ तेरा तेरा और दो पंदरा पंदरा का पांच एक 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 और तीन चार आठ बारा दो चोदा साथ इकी अठाइस अठाइस और चार बत्तिस का दो तीन चे साथ तेरा तेरा साथ अठारा अठारा साथ पच्छेस नो पांच और पांच तस चीरो एक तीन आठ तेरा दो पंदरा पांच एक चार बारा चोदा एकी अठाइस चार बत्तिस दो तीन और तीन चे और चे बारा आठ बीस तो उननतिस उननतिस और साथ च्छतिस च्छतिस और साथ तर तालिस और त्रिफ्म ठीक है ते क्या आगया फाइफ थ्री टू फाइफ जीरो जीरो अब ये नंबर ओफ फैमिली ये देखें हमें गिवन है एड़ करने के ज़रूर तो नहीं तो ये हमारा क्या आगया सिगमा ओफ एफ आई आगया और ये क्या आगया सिगमा ओफ एफ आई ठीक है तो सबसे पहले हम क्या निकालना है मीन निकालना है क्या निकालना है मीन मीन के लिए हम क्या करते है फाइफ थ्री टू फाइफ जीरो जीरो को तू हंडर से डिवाइड कर देंगे यानि इसको 2 से डिवाइड कर देंगे क्या आजाएगा 266 2.5 ठीक है तो mean किसके एकल होते है mean is equal to sigma of fi xi divided by sigma of fi that is here 532 500 divided by 200 जिसको हमने solve करके हमारा कहा है 2626 2.5 ठीक है therefore mean is mean is rupees 2662 यहां से हमने क्या निकाल दिया mean अब हमने निकालना है mode for mode आप लिख देंगे हम कि अब हमने क्या निकालना है mode mode के लिए हमारा क्या concept रहेगा क्या रहेगा कि सबसे highest frequency find out करो सबसे highest frequency क्या है यह तो यह क्या बन जाएगी हमारी f1 इसके पहले वाली f0 और इसके बाद वाली f2 यानि f1 कितना आगया 40 f0 कितना आगया 24 और f2 कितना आगया 33 ठीक है अब देखिए जो हमारी f है ठीक है f0 lies in f0 lies in 1500 2000 interval ठीक है therefore इससे क्या पता चला l is equal to 1500 and h is equal to 2000 minus 1500 is equal to 500 ठीक है यह पता चला ना हमें अब देखिए mode का हमारा क्या formula होता है mode is equal to formula लिखेंगे हम क्या होता है l plus क्या था हमारा formula f1 minus f0 divided by 2 f1 minus f0 minus f2 into h l कितना है हमारा 1500 plus f1 कितना है 40 minus f0 24 2 गुना f1 कितना है 40 minus 24 minus 33 और h कितना है 500 that is equal to 1500 plus 14 में से 24 गया 16 80 minus 24 minus 33 इसको multiply करेंगे 500 से चीक है तो यह कितना को आगा 1500 plus 60 80 में से यह कितना हो गया 57 80 में से गया 57 तो कितना आजेगा 23 into 500 चीक है that is your 1500 प्लस 16 पंचे 80 यानि 8000 divided by 20 तीक है 8000 को 23 से करते हैं divide क्या आएगा यह हमने लिखा 8000 इसको हमने किया 23 से तीक है 23 तीज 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 69 110 अब यह किस पे जाएगा 22 26 22 22 तीक है 8 और 118 उसके बाद 180 23 28 यह 8 पे नहीं 7 पे जाएगा 721 12 724 और 2 16 19 0 दुबारा यह किस पे जा रहा है एक 8 पे चला जाएगा क्यों 8 तीज चो भी 4 दो 8 तीज 8 24 4 2 8 16 2 18 6 0 यानि 2 तीक है आगया हमारा 1500 प्लस 347.82 तो हम क्या लिख सकते हैं Therefore The Model Monthly Expenditure Is Rs. 1847.82 ठीक है Students यह हमारा Question था अब हम Next Question करते हैं